इस अधा ब्रह्मांड में बिंदू मात्र इस प्रिजवी पर पल भर के लिए जन्में हमें छोटे कण मात्र हैं अपने इस छोटे जीवन चक्र में हम केवल उपभोग ही करेंगे या फिर अपनी आने वाली पीडियों को कुछ दे कर भी जाएंगे ये समस्या जिसे आज हमने इतना बड़ा होने दिया है कि ये हमारे समूचे भविश्य को काल का ग्रास बनाने के लिए तैयार है तो फिर क्या हुआ अगर ट्रम्प साब कहें कि गलोबल वार्मिंग नहीं हो रही है हमें गलोबल वार्मिंग की जरुत है या फॉक्स निउस कहें कि क्लाइमेटिक चेंज सबसे बड़ा मित है या फिर एक प्रोफेसर को ग्लोबल वार्मिंग का ग्राफ जारी करने के जुर्म में जान से मारे जाने की धंकिया मिले पर जब नौइडा में ओले पढ़ने से सडक बर्फ की चादर दिखाई दे और बेमौसम की बरसात मेरे घर में रहने वाली छिपकली से लेकर हमारे आंगन में आने वाली गुरईया तक को प्रभावित करे तो हमें ये माल लेना चाहिए कि ये कोई ऐसी समस्या नहीं है जो सौ साल बाद असर दिखाएगी, ये अपना असर अभी दिखा रही है, ऐसा ही कुछ हुआ है किरवाती के लोगो के साथ जिनने रातो रात अपना घर खाली करना पड़ा क्योंकि समंद्र का पानी उनके घरों में बुष आया था, मैनमार के साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है, और अगर ऐसा ही होता रहा तो वो दिन दूर महीं जब हमारे सभी तटवर्ती शहर जलमगर हो जाएंगे और इसका मुख्य कारण है पोलराइस कैप्स का पिखलना यह है ग्रीन लैंड जो कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बर्फ का मैदान है यहां पर बर्फ पिखलती ह है जिससे आर्क्टिक ओशन में पानी आता है एक समान्य प्रकिरिया है परंतु पिछले दो सदियों में दो दश्कों में यह बरफ पिखलने कि अधर असमान्य रूप से बढ़ी है देखा जाए तो 1992 से 2001 तक यह तर 34 गीगाटन प्रतिवर्श थी जो 2012 से 2016 में बढ़के 269 ग अर्थ पे आती है उसका 85% वापे स्पेस में रिफलेक्ट करता है जो कि एक एक काम करता है नॉर्दन हमिस्वेर के लिए पर अगर इसी तरीके से आर्क्टिक की ग्रीन लाइंग की बर्फ पिखलती रही तो यह एक ब्लैक शीट बन जाएगा और यह इफेक्ट करना बंद क हो भी अपने जद में ले लिया है वह कोरल इको सिस्टम जो हमारे विकास की पहले प्रकिरिया का हिस्सा थे पिछले तीस वर्शों में वह भी 50% से अधिक समाप्त हो चुके हैं ऐसा ही ओशियन क्या करते हैं ओशियन कार्बन अउक्साइड को डारेक्ली जो है सब्सक्राइब करने का काम कर रहा है यह इंडोनेशन रेन फॉरेस्ट है पांगों इंप्लाटेशन की वज़े से पिछले कुछ समय में इस तरीके से दिखा है पिछले 15 वर्षों में 80 प्रतिशत से अधिक पेड़ काटे जा चुके हैं वह वर्षावन जो कार्बन अउक्स सब्सक्राइब करने के बजाए कार्बन एमिट करने लगे हैं इसका असर इसके असर से हम भी आच होता नहीं है हमारी दिल्ली भी अवे गैस चेंबर बन चुकी है पिछले कई दिनों कई महा से जो दिल्ली का एर कॉलिटी इंडेक्स था वो भेंकर रूप से नीचे गया जिसमें सबसे बड़ा योगदान था हमारे और हमारे थर्मल प्लांट का एक स्टड़ी के मताबिक इंडिया में हर साल देड़ लाक लोग जहरीली हवा का शिकार होत कैंसर अब इसके कारण क्या है इस फोटो में हम साफ देख सकते हैं किस तर्ज पर दुनिया का विद्धुत्य करण किया गया है और बिजली आती हमारी मेली बिजली थर्मल कॉल प्लांट पर डिपेंट करती है जो की फॉसिल फ्यूल को जला कर चलते हैं फॉसिल प्यूल ज हमारे युएस में एक परसन जो पूरे सालम एलेक्रिसिटी यूज करता है वो इंडिया में 34 पीपल यूज कर सकते हैं और नाइजीरिया के 61 विचिस गरी वेरी हाई तो इसका कारण उचसरजन का सीधा संब्ध हमारी दैनिक जीवन से है अगर हम अपने डेली लाइफ में लाएं तो हम डिरेक्टी कारबन को कट कर सकते हैं हम क्या खाते हैं क्या किस तरीके का यातायाज इस्तमाल करते हर एक चीज को बदल कर हम उसे रोग सकते हैं एक वोड बोल तू लास्ट तू सॉरी यह मैंने मैं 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 चार लाइन है जू मैंने एक डॉक्मेंटरी से उठाए है मैं इसमें कुछ चेज नहीं करना चाहता हूं सीज नहींगा जब चाहता है जब तक चाहता है. तो आफ जान। जाहता है जब लगाइन के वे जुए नहीं हैं यह जब दोगाइन के फिखे रूप खोप सुए परिण्टे से जाओन दोगुष झाचीं विल्ब वास डवे, तक यू, मैं सजीव गुमार्सन फ्रम गुरूराम्दास कोई तक यू